दोस्तों आपको तो पता ही है गूगल इनपुट टूल जो है वो गूगल ने नेट से ही इसको रिमूव कर दिया है। अगर आपके पास एंटीवायरस है तो वो भी आपको इंस्टॉल करने की इजाज़त नहीं देता है। तो गूगल इनपुट टूल से भी एक यहाँ पे अच्छा प्रोडक्ट जो है या फिर एक अच्छा सॉफ्टवेयर जो है वो मैं आपके सामने इस वीडियो के माध्यम से पब्लिश कर रहा हूँ। दोस्तों आपको करना ये है, आपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। कुछ इस प्रकार से क्रोम ब्राउज़र आपका खुलेगा। उसके बाद आप कोई भी एक प्रोफाइल ले लीजिए और यहाँ पे आपको सर्च करना है गूगल पे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा microsoft indic tool इस प्रकार से, यानी कि ये माइक्रोसॉफ्ट का खुद का प्रोडक्ट है, ओके। और यहाँ पे एंटीवायरस का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। जैसे आप गूगल इनपुट टूल में टाइप कर रहे थे उसी प्रकार से, और यहाँ पे जो आप लैंग्वेज जो है यानी कि उसमें जो भी आप एक शब्द को सिलेक्ट करते हैं इससे पहले और उसको आप दोबारा टाइप करना चाहोगे तो ये शॉर्टकट में आ जाता है, यानी कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचने वाला है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि गूगल इनपुट टूल से ये बेहतर प्रोडक्ट है। आपको करना यह है, आप microsoft indic tool इस प्रकार से सर्च करोगे गूगल पे तो एक नंबर से यहाँ पे देखिए इस प्रकार से भाषा इंडिया इस प्रकार से वेबसाइट आ जाएगी, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। ये गूगल का ही, सॉरी यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट की ही लैंग्वेज के कुछ टूल्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। जितने भी हमारी इंडियन लैंग्वेज है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, बंगाली है, गुजराती है, हिंदी, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, ओरिया, पंजाबी, बहुत सारी लैंग्वेजेस आपको यहाँ पे मिलेगी। यहाँ पे इंडिक इनपुट थ्री जो है वो भी मिलेगा, ठीक है। अगर विंडोज़ एट अगर ऑपरेटिंग सिस्टम आप यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए भी अलग से टूल आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। indic इनपुट tool जो है, जो विंडोज़ सेवन अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए भी है, यहाँ पे विंडोज़ एक्सपी के लिए भी है। अगर आपके पास विंडोज़ टेन है, ठीक है, जैसे कि मैं यूज़ कर रहा हूँ, उसके लिए भी दोस्तों यहाँ पे टूल्स दिए गए हैं। बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए आपको यहाँ पे टूल्स दोस्तों फ्री में मिल जाएंगे, ठीक है। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे हिंदी का इस्तेमाल करके दिखाने वाला हूँ, ओके। आप यहाँ पे खाली क्या कीजिए, यहाँ पे हिंदी है, उसके सामने ठीक डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ पे उस पर क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पे ये डाउनलोड हो जाएगा। आपको यहाँ पे आपके कंप्यूटर पे जिप मैनेजर होगा उसमें जाइए, यहाँ पे हिंदी की ई एक्स फाइल दिखेगी, उस पर डबल टैप कीजिए। डबल टैप करने के बाद कुछ इस प्रकार से सॉफ्टवेयर जो है इंस्टॉलेशन के लिए आ जाएगा। यहाँ पे दो चेक बॉक्स दिए हैं, I want to help improve Microsoft Indic language input tool, उसके बाद notify when updates are available पे भी टिक कर लीजिए। आप इन पे टिक नहीं करते हो फिर भी चल जाएगा। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर लीजिए। यूजर एग्रीमेंट आएगा, ये I accept पे क्लिक कीजिए, इंस्टॉल पे क्लिक कीजिए और गूगल इनपुट टूल के जैसे ही ये माइक्रोसॉफ्ट का इंडिक लैंग्वेज इनपुट टूल जो है दोस्तों आपके सामने यहाँ पे इंस्टॉलेशन के लिए आ जाएगा। अब जैसे इंस्टॉलेशन हो जाएगा, ये यहाँ पे बोल रहा है कि आपका इंस्टॉलेशन हो चुका है, आप क्लोज पे क्लिक कीजिए, ठीक है। अभी देखिए क्लोज हो चुका है। अभी हम मैं ब्राउज़र को भी क्लोज कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं आपको एक वर्ड की फाइल जो है इस पर मैं कैसे ये टाइप कर लेता है ये मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। अब देखिए हमारा वर्ड दोस्तों इस प्रकार से आ जाएगा। मैं आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेके एक दिखा दूंगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ। फॉन्ट साइज भी दोस्तों यहाँ पे मैं बड़ा कर लेता हूँ, ओके। आपको दिखने में प्रॉब्लम नहीं आएगी।
यहाँ पे नीचे जो होता है वो लैंग्वेज बार होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। लैंग्वेज बार में आप यहाँ पे जाइए और यहाँ पे जैसे कि मैंने हिंदी इंस्टॉल किया है, यहाँ पे हिंदी आ जाएगी। आप अपने हिसाब से मराठी चूज़ कर सकते हो, अगर आप बंगाली है तो बंगाली, जो भी आपकी पसंदीदा लैंग्वेज है उसको ले सकते हो। और यहाँ पे हम टाइप करेंगे टाइप फोनेटिक के जैसे, जैसे कि मुझे नमस्ते टाइप करना है तो मैं नमस्ते के लिए यहाँ पे N A M A S T E, अब देखिए नीचे इसने कुछ आपको ऑप्शन दिए हैं जैसे कि गूगल इनपुट टूल में होते हैं, उस प्रकार से ये टाइप करेगा, ठीक है। आप इससे सिलेक्ट कर कर आपकी मन पसंदीदा जो लैंग्वेज है, ठीक है, यहाँ पे फॉन्ट जो है उसको आप ले सकते हो। जैसे कि मेरा पसंदीदा फॉन्ट है कोकिला, तो मैं कोकिला को ले लेता हूँ इस प्रकार से। अब जैसे आप टाइप करोगे उसके बाद नमस्ते के बाद यहाँ पे आ, कुछ भी आप टाइप कर सकते हो अपने हिसाब से, जैसे कि नमस्कार मैं कर लेता हूँ। ओके, मुझे यहाँ पे टूल को चेंज करना पड़ेगा और यहाँ से हमारा नमस्कार जो है वो आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मैं दो नंबर का ऑप्शन ले रहा हूँ, नमस्कार एक नंबर पे दूसरा था। अब मैं फिर से इसको टाइप करने जाऊंगा ना तो मुझे ये एक नंबर पे दिखाएगा। अब मैं खाली स्पेस दूंगा तो ये आ जाएगा, यानी कि जो सब यहाँ पे शब्द को हमने सिलेक्ट किया है पहले, वही शब्द को इसने दोबारा यहाँ पे सेकंड नंबर पे न दिखाते हुए एक नंबर पे दिखाया। इस प्रकार से ये हेल्प करेगा, आपका टाइम बचेगा। इसलिए मैंने सबसे पहले वीडियो में कहा था, या फिर थंबनेल पे भी आपने देखा होगा कि गूगल इनपुट टूल से भी बेहतर टूल है ये माइक्रोसॉफ्ट का इंडिक टूल जो कीबोर्ड है या फिर टूल है, इस प्रकार से। तो दोस्तों अपनी यहाँ पे इंडियन लैंग्वेज में आप टाइप कर सकते हो। पता नहीं गूगल को क्या प्रॉब्लम है इंडियन लैंग्वेज के साथ, वो टूल तो रिलीज़ कर देता है, उसके बाद उसको रिमूव कर देता है। मोबाइल के साथ भी उसने यही किया, एंड्रॉयड ऐप था गूगल इंडिक इस प्रकार से और उसने उसको भी रिमूव कर दिया है, ठीक है, प्ले स्टोर से। लेकिन ये माइक्रोसॉफ्ट का टूल है तो आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। एंटीवायरस भी आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं देने वाला है। तो दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।